राम राम भाई, कैसे हो सब? अभी रिसेंटली income tax department के अंदर कुछ एक चेंजेस हुए हैं प्रमोशन को और पोस्ट को लेके। कुछ एक बच्चों के अभी भी डाउट हैं तो मैं क्लियर कर देता हूँ। देखो भाई, एक तो इसमें बहुत अच्छी चीज़ हुई है और बाकी सारी इसमें ख़राब चीज़ हुई है। तो अच्छी चीज़ क्या हुई है, इसके ऊपर बात कर लेते हैं। अच्छी चीज़ इकलौती सिर्फ ये हुई है कि पहले जैसे आप income tax department में या तो सिर्फ सीजीएल के थ्रू टैक्स असिस्टेंट आ सकते थे और इनकम टैक्स इंस्पेक्टर बन के आ सकते थे, लेकिन अब एक अपॉर्चुनिटी और है कि अब आप एज ए office superintendent भी SSC cgl के थ्रू income tax department में डायरेक्ट आ सकोगे। ये इकलौती अच्छी चीज़ हुई है। अब ख़राब चीज़ें क्या हुई हैं इसके ऊपर बात करते हैं। भाई देखो, पहले क्या होता था कि अगर आप SSC cgl के थ्रू टैक्स असिस्टेंट आते हो डिपार्टमेंट में, तो फिर दो साल के बाद आप एलिजिबल हो जाते थे डिपार्टमेंटल एग्जाम्स क्लियर करके सीनियर टैक्स असिस्टेंट बनने के लिए। और मोस्ट ऑफ द जोन्स में ऐसा होता भी था कि दो साल में बंदा सीनियर टैक्स असिस्टेंट बन जाता था। फिर सीनियर टैक्स असिस्टेंट बनने के बाद इनकम टैक्स इंस्पेक्टर का होता है नेक्स्ट प्रमोशन, और उसके लिए कोई टाइम का क्राइटेरिया, क्राइटेरिया नहीं था कि अगर आप सीनियर टैक्स असिस्टेंट हो और आपने इनकम टैक्स इंस्पेक्टर के अपने डिपार्टमेंटल एग्जाम्स क्लियर कर रखे हैं और आपके डिपार्टमेंट में वैकेंसी है इनकम टैक्स इंस्पेक्टर की, तो आपको प्रमोट करके इनकम टैक्स इंस्पेक्टर बना दिया जाता था। ठीक है, कोई टाइम की बाउंडेशन नहीं थी कि भाई इतने साल की सर्विस होनी चाहिए सीनियर टैक्स असिस्टेंट पे। तो ये होता था पहले। और उसमें भी अगर मान लो तीन साल हो गए आपको सीनियर टैक्स असिस्टेंट बने हुए और इनकम टैक्स इंस्पेक्टर की वैकेंसी क्रिएट नहीं हो रही है, तो आपको office superintendent बना दिया जाता था कि आप office superintendent की अगर वैकेंसी खाली है तो तीन साल के बाद आप सीनियर टैक्स असिस्टेंट से office superintendent बन जाते थे। लेकिन अब क्या हो गया, अब ऐसा कर दिया गया है कि टैक्स असिस्टेंट के बाद नेक्स्ट जो प्रमोशन है वो सीधा ही office superintendent का है और सीनियर टैक्स असिस्टेंट की पोस्ट ही हटा दी गई है। अब टैक्स असिस्टेंट से office superintendent बनने के लिए जो सर्विस का क्राइटेरिया दिया है वो है दस साल। क्या आप दस साल में आप एलिजिबल होगे टैक्स असिस्टेंट से office superintendent बनने के लिए। और दस साल होने के बाद ऐसा नहीं कि होते आपका एकदम से प्रमोशन हो जाएगा। दस साल होने के बाद जितनी भी वैकेंसीज होंगी office superintendent की, उनमें से थर्टी परसेंट वैकेंसीज आपकी प्रमोशन के थ्रू भरी जाएंगी। यानी जो टीए होंगे जिनके दस साल की सर्विस हो गई होगी, वे थर्टी परसेंट उनमें से लेंगे और सेवेंटी परसेंट SSC के थ्रू बाहर से आएंगे सीजीएल का एग्जाम क्लियर करके। तो आप देखोगे कि टीए से office superintendent बनने में दस से भी काफ़ी ज़्यादा साल लग जाया करेंगे। और फिर office superintendent से ऐसे इंस्पेक्टर बनने के लिए पाँच साल का तो क्राइटेरिया और पाँच से भी इसी तरीके से काफ़ी ज़्यादा लग जाया करेंगे। तो अच्छी चीज़ ये हुई है कि जो बच्चे बेरोजगार हैं बाहर फिलहाल जो सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं, उनके पास एक अपॉर्चुनिटी होगी कि आप office superintendent बन के डायरेक्ट आ सकते हो। और ख़राब चीज़ ये होगी कि अगर आप टैक्स असिस्टेंट बन गए तो फिर आपका प्रमोशन हो जाएगा बहुत स्लो, काफ़ी स्लो प्रमोशन होंगे और पहले जितने फास्ट होते थे उससे तो बहुत ज़्यादा स्लो हो जाएंगे। ठीक है, तो बस ये हुआ है, मोटी मोटी बात ले दे के यही है।
और वही अपने मेंस की तैयारी रखो जारी। अभी प्री में जितने भी आपके छत्तीस शिफ्ट के जो पेपर थे, इनमें से तीन चार बार निकल जाना मैं स्ट्रांगली रिकमेंड कर रहा हूँ, क्योंकि मेंस में काफ़ी सारे क्वेश्चन आपको इसी पैटर्न पे देखने को मिलेंगे जो कि प्री में आपके आए थे, ठीक है। और दूसरी चीज़, आप टेक्स्ट बुक का मॉक टेस्ट ज़रूर लगा लेना, क्योंकि टेक्स्ट बुक के मॉक टेस्ट में आपको जो एसएससी के पुराने पेपर हैं वो सारे मिल जाते हैं मॉक टेस्ट की फॉर्म में। तो आप मेंस की जब तैयारी कर रहे हो और एसएससी के पुराने मेंस जब आप लगाओगे टीयर टू वाले अपने, तो वहाँ से आपको काफ़ी आइडिया लगेगा कि एग्जैक्टली किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते थे, टाइम का एनालिसिस कर पाओगे, ठीक है। सिलेबस सारा वही, बस थोड़ा सा पैटर्न चेंज होता है मेंस में। आपको होता है स्टार्टिंग में आपको मैथ्स और रीजनिंग करनी है एक साथ, उसके बाद जीके और इंग्लिश करनी होती है। तो बस उस हिसाब से अपने आप को ढाल लेना, प्रैक्टिस कर लेना। और बाकी अगर आप यहाँ पे भाई कोड लगा लोगे बी एच ई आई, तो एक एडिशनल बारह परसेंट का और डिस्काउंट मिल जाएगा जो ऑफर चल रहा होगा उस ऑफर के साथ साथ, ठीक है। और सेफ स्कोर आपका वही है, नॉर्मलाइज्ड जो आपकी कट ऑफ जाएगी एक सौ बयालीस एक सौ तरतालीस जाने वाली है, नॉर्मलाइज कट ऑफ है। तो रैंक मित्रा पे आप लोगों ने शायद चेक भी कर लिया होगा, अगर आपका रो स्कोर मेरे ख्याल में एक सौ पच्चीस तीस के आसपास बन रहा है तो काफ़ी सारी शिफ्ट्स ऐसी हैं जो कि आपको एक सौ बयालीस तिरतालीस आपको नॉर्मलाइज स्कोर दे देंगे, ठीक है। अगर बहुत ही हल्की शिफ्ट में अगर आपका पेपर था तो फिर आपको एक सौ पैंतीस चालीस ही रो लेके आना पड़ेगा नॉर्मलाइज एक सौ बयालीस होने के लिए, ठीक है। तो ये कट ऑफ रहने वाली है। और थोड़ा सा आप देख लो कि लगभग सत्रह अठारह हज़ार जिस हिसाब से वैकेंसीज हैं, अगर इतनी ही रही, बड़ी भी नहीं, तो भी पौने दो लाख बच्चों को मेंस के लिए कॉल आएगी। अगर पौने दो लाख बच्चों को बुलाया जा रहा है तो मान के चलो इसमें जनरल कैटेगरी के होंगे कम से कम चालीस हज़ार बच्चे। तो जनरल कैटेगरी में भी अगर आपके चालीस हज़ार रैंक आ रही है, रैंक मित्र में आप चेक कर लेना, तो यानी कि आप सेफ हो। और ओबीसी और जनरल के कट ऑफ में कोई खास फ़र्क अपने को देखने को नहीं मिलेगा, दो तीन चार नंबर मैक्सिमम, ठीक है। तो चलो भाई, मेरे बेरोज़गार भाई हूँ जिनके अभी तक कोई एग्ज़ाम क्लियर नहीं हुआ है, इस मौके को थोड़ा सा और सीरियसली ले लेना, क्योंकि पौने दो लाख बच्चों में आपको अच्छा खासा कंपटीशन देखने को मिलेगा, अच्छी फाइट यहाँ पे देखने को मिलेगी, ठीक है। जो बंदे ऑलरेडी सिलेक्टेड हैं वो थोड़े से कूल रह के रिलैक्स्ड माइंड से मेंस देते हैं, बट जिस बंदे पे थोड़ा प्रेशर होता है, एक दो अटैम्प्ट हो चुके हैं, फिर वो प्रेशर में गलतियाँ करता है। तो एक बार बेरोज़गारी का टैग हट जाएगा ना, डिपार्टमेंट में आ जाओगे, फिर थोड़ा सा सुकून मिलेगा। और जो मोटी मोटी प्रॉब्लम्स है फाइनेंशियल वाइनेंशियल वाली, वो तो एक बार के लिए दूर हो ही जाएंगी आपकी। फिर नए चैलेंजेस मिलेंगे, है ना, नए दुख आएंगे, नए टास्क होंगे लाइफ में, फिर नए गोल्स बन जाते हैं और क्या करना है लाइफ में, ठीक है। वो तो चलता रहेगा, देखो ज़िंदगी इसी का नाम है। बाकी सुकून बीच बीच में मिलता है जब आप घर आते हो छुट्टी, फिलहाल मैं घर आया हूँ छुट्टी, बड़ी शांति सन्नाटा सुकून वाली फीलिंग है। एक ब्रेक लेते हो जब आप तो थोड़ा अच्छा लगता है, ठीक है। तो चलिए गाइस, मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक, खींच के ले लो, मैं इसको भयंकर तरीके से फोड़ दो भाई, हो जाएगा। अगर डेली के अपने पाँच छः घंटे अगर आप सीटिंग करोगे मेंस की तैयारी में और साथ साथ में अगर मॉक टेस्ट भी लगाओगे इसके अलावा, तो अच्छा आपका मेंस निकल जाएगा, ठीक है। तो चलिए गाइस, रखते हैं इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Tata, take care, bye bye.